बिना कुछ अनाज खाए कोई इंसान कब तक रह सकता है? एक दिन, दो दिन, हफ्ते या महीने? इस खबर को जानकर आप चौंक जाएंगे, क्योंकि आज जिस युवक की हम बात कर रहे हैं उसने पिछले बीस साल से अनाज नहीं खाया। झारखंड के दुमका का रहमूल बीस साल का है और अब तक उसने किसी भी अनाज का स्वाद नहीं चखा। वजह थी, रहमूल एक जन्मजात गंभीर बीमारी से जूझ रहा था। टेम्पोरोमैंडिबुलर ज्वाइंट एंक्लोसिस नामक इस बीमारी में बच्चे का मुंह नहीं खुलता है। पिछले बीस साल से रहमूल सिर्फ लिक्विड के सहारे अपनी जिंदगी को जी रहा था, लेकिन शनिवार को रहमूल पहली बार अनाज का स्वाद लिया। पिछले बीस साल से रहमूल के परिवार वाले उसे लेकर काफी चिंतित रहते थे। कई अस्पताल के चक्कर भी काट चुके थे। पाँच घंटे तक चली लंबी सर्जरी के बाद रहमूल का जबड़ा खोपड़ी की हड्डी से अलग किया गया और उसके बाद चेहरे की विकृति को भी ठीक किया गया। अब वो पूरी तरह स्वस्थ है और खाना भी खा रहा है। रांची के एक निजी अस्पताल में उसकी सर्जरी के बाद जहां रहमूल के पूरे परिवार की खुशी बढ़ गई है, वहीं चिकित्सकों ने भी सफल सर्जरी पर प्रसन्नता जाहिर की।